अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह बहुत अच्छे और बहुत ही खुश होंगे। तो चलिए जी रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर सब्सक्राइब नहीं किया है। साथ में बेल आइकन भी क्लिक कर दें ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ये है Masaledaar Kaleji। Masaledaar kaleji की रेसिपी जो आपने शायद ही पहले कभी नहीं खाया होगा। बहुत ही ज़बरदस्त जायका इसका होगा। तो पैन में डालना है एक टेबल स्पून भर के सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाते हो वो तेल डाल सकते हो। ऐसे नॉनवेज में सरसों का तेल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हम लोग तो वही सरसों तेल ही खाते हैं। इसमें 200 ग्राम प्याज स्लाइस में कट करके डालेंगे और एक हरी मिर्च उसे भी कट कर देंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन, लाइट ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ब्राउन करना है। इसमें एक टीस्पून भर के एज अ टेस्ट डाल देंगे नमक। और इसमें जाएगा डेढ़ सौ ग्राम के करीब बारीक कट किया हुआ टमाटर। प्याज आप देख रहे हो बिल्कुल ही ब्राउन नहीं हुआ है, बस नरम हो गया है, इतना ही करना है। उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी एक से दो मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे भून लेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे दो टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के भी इसे हम एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे भुनेंगे ताकि लहसुन का स्मेल चला जाए और ऊपर से टमाटर और प्याज भी थोड़ा नरम हो जाए, अच्छे से पक जाए। इन सबको अच्छे से जब भून लेंगे तो फिर इसमें हम मसाले डालेंगे। तो ये है तंदूरी टिक्का मसाला, एक टीस्पून। आप चाहें तो चिकन मसाला भी डाल सकते हो। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर। अब ये सारे मसाले डाल के भी एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे भून लेंगे। मसाला भुनने का मतलब ये है कि मसाला भी भुनेगा और टमाटर प्याज भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा, भुन जाएगा बहुत अच्छे से। अब इसमें हमने डाल दिया one four teaspoon chilli flakes, कुटी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा का पाउडर। इन सबको भी अच्छे से भुनना है। मेन यही है कि मसाला अच्छे से भुनना है। आप चाहें तो साथ में इकट्ठे भी सारा मसाला डाल सकते हो। अब इसमें हम डाल दे रहे हैं हाफ कप पानी। पानी डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे और स्टोव ऑफ कर देंगे या एकदम लो कर देंगे, क्योंकि अब इसमें हम डालेंगे हंड्रेड एम एल के करीब एक छोटी कटोरी भर के दही डाल दिया है, जो कि हंड्रेड एम एल के करीब होगा। अब डाल करके ये हाफ के जी कलेजी का मसाला बन रहा है। बहुत ही मसालेदार और बहुत ही जायकेदार मसाला बनेगा। जिनको कलेजी पसंद है उनको भी ये पसंद आने वाला है। तो दही डाल के बस लो फ्लेम पे इसको दो से तीन मिनट तक सारे मसाले को पकाएंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कलेजी। कलेजी डालने के बाद फ्लेम एकदम लो रखिएगा। अभी फ्लेम अब ना मीडियम करना है ना हाई करना है, लो फ्लेम पे ही कलेजी को भुनेंगे और अब पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। चलाते रहेंगे बीच बीच में आप छोड़ भी सकते हो क्योंकि कलेजी अपना पानी खुद छोड़ेगा तो पानी नहीं डालिए। पानी खुद वो सब सारा छूट जाएगा तो भी बिसैंधापन जो होता है वो कम हो जाता है और कलेजी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप पहले इसको एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पे भुनने के बाद आप चाहें तो मीडियम टू हाई कर सकते हो, लेकिन चलाते रहना है। इतना भुनना है कि तेल इस तरह से सेपरेट होने लगे। एकदम भुन जाए, बिल्कुल भी पानी नहीं रहे। इतना भुनना इतना भुनना है, बिल्कुल मसाला भुन जाए और पानी बिल्कुल भी नहीं रहे। कलर एकदम चेंज हो जाएगा तेल सेपरेट होने लगेगा। तो समझ जाइए कि अब ये कलेजी बहुत अच्छे से भुना गया है, लेकिन चूँकि ये है, bakre ka kaleji है, इसको गलाना है, गलेगा भी ये तो इसमें पानी हम डाल देंगे कम से कम ढाई सौ एम एल या फिर तीन सौ एम एल करीब इतना पानी डाल दीजिए कि कलेजी गल जाए या बीच बीच में भी डालते रहिए और लो फ्लेम करके अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसमें हम डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी जो सूखी हुई मेथी होती है, उसी को कसूरी मेथी कहते हैं। तो कसूरी मेथी थोड़ा सा लेना है, एक टीस्पून के करीब, यानी थोड़ा सा मुट्ठी में लेना है, लेके उसे अच्छे से क्रश कर लेंगे, चूर लेंगे, उसके बाद इसको डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। इसको मिक्स करने के बाद इसको ढक के कम से कम दस मिनट तक पकाना है लो फ्लेम पे। अगर आपको जल्दी है, कोई गेस्ट घर पे आ गया है तो आप इस दौरान प्रेशर कुकर में दो से तीन सीटी लगा लो तो फटाफट पाँच मिनट के अंदर अंदर ही पक जाएगा। तो लेकिन यही है कि पैन में पकेगा तो धीमे धीमे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो दस से बारह मिनट तक पका लिया, इतना पकाना है कि कलेजी गल जाए, इतना है। बीच में पानी की अगर ज़रूरत हो तो पानी भी आप डाल सकते हो, लो फ्लेम पे पकाइए। तो देख रहे हो तेल एकदम सेपरेट हो गया है, बहुत अच्छे से कलेजी जो है बन गया, बहुत ही Masaledaar kaleji है। इतना कलेजी छः लोगों के लिए हो जाएगा, ½ kg kaleji है तो ये छः लोगों के लिए हो गया। अब इसके साथ आप चपाती बना दीजिए या प्लेन राइस, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। पूरी के साथ, पराठे के साथ भी खा सकते हो, लेकिन रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे दिल चाहे वैसे बनाइए, बहुत ही मसालेदार और एकदम अलग जायका होगा। तो इस तरह से मेरी रेसिपी ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। रेसिपी आप ट्राई करें तो लाजमी फीडबैक दीजिएगा कि कैसा लगा आपको मेरी masaledaar kaleji की recipe. और इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, अपने रिलेटिव्स में। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। खूब सारा अपना ख्याल रखिएगा, अपने वालिदैन का ख्याल रखिएगा, अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।